Hello everyone and welcome back. So आज हम एवरेज की न्यू टाइप पढ़ने वाले हैं। टाइप का नाम है क्रिकेट। वो इसीलिए क्योंकि आज हम जो भी प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, वो सारे के सारे क्वेश्चंस क्रिकेट के रिलेटेड होंगे, ठीक है। सारे के तो सारे नहीं होंगे बट कुछ क्वेश्चंस क्रिकेट से रिलेटेड होंगे, ठीक है। सो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बातें बता देता हूँ। जैसे आपको पता होगा कि क्रिकेट में एक बैट्समैन होता है, एक बॉलर होता है, ठीक है। बैट्समैन की मतलब कैसे पहचाना जाए कि कोई बैट्समैन अच्छा है या बुरा है, या कैसे पहचाना जाए कि कोई बॉलर अच्छा है कि बुरा है, तो उसका एक तरीका होता है, उसकी एवरेज देख के आप बता सकते हैं कि कोई बैट्समैन अच्छा है कि बुरा है, ठीक है। तो अगर मैं बैट्समैन की बात करूं, बैट्समैन की जितनी ज़्यादा अच्छी एवरेज होगी, मतलब जितनी वैल्यू एवरेज की ज़्यादा होगी, उतना ही अच्छा बैट्समैन वो कहलाएगा। मैं रिपीट कर देता हूं कि मैंने क्या बोला। मैंने ये बोला कि अगर कोई बैट्समैन की एवरेज बहुत ज़्यादा है, इसका मतलब ये हुआ कि वो अच्छा बैट्समैन है, ठीक है। दूसरी बात ये है कि हमेशा बैट्समैन की जो एवरेज होती है वो पर इनिंग्स में कैलकुलेट की जाती है, ठीक है। इनिंग के कंपैरिजन में कैलकुलेट की जाती है कि कितने इनिंग्स में, पर इनिंग्स में वो उसकी स्कोर जो है वो कितना रहा है। जैसे कहने का मतलब ये हुआ कि अगर कोई बैट्समैन की एवरेज, किसी बैट्समैन की एवरेज 40 है, इसका मतलब ये हुआ कि वो पर इनिंग में कैलकुलेट की जा रही है। कहने का मतलब ये हुआ कि वो जो ऐसा मान सकते हैं कि हर एक मैच में उसका जो स्कोर है वो 40 के आसपास रहा है, ठीक है। तो जितनी ज़्यादा बैट्समैन की एवरेज होगी उतना अच्छा बैट्समैन वो कहलाएगा। अगर मैं बॉलिंग की बात करूं तो बॉलर की जो एवरेज होती है, जितनी ज़्यादा एवरेज होगी उतना वो घटिया या बेकार बॉलर कहलाएगा, ठीक है। जैसे आ, मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, यहाँ पे मैंने पहली लाइन लिखी हुई है, bowler has an average of 24.85 runs per wicket, ठीक है। मतलब एक बॉलर है उसकी एवरेज कितनी है, 24.85। देखो ये बॉलर की एवरेज है, बैट्समैन की एवरेज नहीं है। तो अगर बॉलर की एवरेज की वैल्यू ऐसी हो ना, कुछ बड़ी बड़ी वैल्यू हो, ठीक है, इसका मतलब वो अच्छा बॉलर नहीं है, ठीक है। दूसरी बात यह है बॉलर के बारे में कि जो बॉलर की एवरेज होती है वो पर विकेट कैलकुलेट की जाती है, मतलब वो विकेट के कंपैरिजन में कैलकुलेट की जाती है, और जो बैट्समैन की एवरेज होती है वो पर इनिंग्स में कैलकुलेट की जाती है। ये बातें आपको याद रखनी है, ठीक है। जल्दी से आपको दोबारा से बता देता हूं कि बॉलर जो बैट्समैन होता है जितनी ज़्यादा उसकी एवरेज होगी उतना वो अच्छा बैट्समैन होगा, और बॉलर की अगर मैं बात करूं तो जितनी ज़्यादा उसकी वैल्यू होगी उतना ही अच्छा बॉलर नहीं होगा, ठीक है। और बैट्समैन की जो एवरेज होती है वो पर इनिंग्स में कैलकुलेट की जाती है, और जो बॉलर की एवरेज होती है वो पर विकेट में कैलकुलेट की जाती है। ये बातें आपको बस याद रखनी है, ठीक है। इसके अलावा आज हम जो मेथड यूज करेंगे इन क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए वो है एलिगेशन मेथड। वैसे तो एलिगेशन मेथड कोई अलग से मेथड नहीं है, वो एक एवरेज का ही शॉर्टकट तरीका है। एवरेज के बड़े बड़े लेंथी क्वेश्चंस को, है ना, मतलब जिनमें इक्वेशंस बनानी पड़ती है, उनसे बचने के लिए एलिगेशन मेथड यूज किया जाता है, ठीक है। वैसे तो एलिगेशन मेथड पे एक हम अलग से वीडियो बनाएंगे, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस कवर हो जाते हैं। मतलब आप कोई भी क्वेश्चन ले लो, चाहे परसेंटेज का ले लो, चाहे Profit Loss का, चाहे एवरेज का, चाहे सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट का।
मतलब कोई भी आप क्वेश्चन ले लो, आप एवरेज मेथड से उसको सॉल्व कर सकते हो, बट कुछ कंडीशंस होती हैं आप एवरेज मतलब वो एलिगेशन मेथड लगाने के लिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन लिखा हुआ है कि बॉलर है उसकी एवरेज है 24.85 रन पर विकेट। जैसे मैंने आपको बताया कि बॉलर की एवरेज हमेशा पर विकेट कैलकुलेट की जाती है, तो इसका मतलब ये अच्छी अच्छी इसकी बॉलिंग नहीं है, मतलब एक विकेट देने के लिए इतने रन खर्च कर रहा है, तो अच्छा कहाँ बॉलर हुआ ये। फिर उसने बोला कि अगले पांच match sorry when he takes five wickets for fifty fifty two run, फिर वो बोलता है कि वो उसने अगले मैच में, शायद अगले मैच की बात कर रहा है, when he takes five wickets for 52 runs, तो जब उसने 52 रन्स देके पांच विकेट लिए तो उसकी एवरेज क्या होगी, डिक्रीज होगी। अब एवरेज डिक्रीज होने का मतलब ये है कि उसने इंप्रूवमेंट की है। देखो अगर यहाँ पे बैट्समैन होता और उसकी एवरेज डिक्रीज हो गई होती तो इसका मतलब वो सच्ची में अब अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है। बट अगर बॉलर की एवरेज डिक्रीज हो रही है, इसका मतलब ये हुआ कि एवरेज सॉरी जो बॉलर है वो अपनी बॉलिंग में इंप्रूवमेंट कर रहा है। तो ये ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। अगर किसी बॉलर की एवरेज डिक्रीज हो रही है, इसका मतलब उसमें इंप्रूव इंप्रूवमेंट हो रही है, ठीक है। तो आपको बताना कि how many wickets did he take before the last match, तो लास्ट मैच से पहले उसने कितने विकेट्स लिए। तो इस तरह के क्वेश्चन में मैंने आपको क्या कहा कि एलिगेशन मेथड यूज करना है। एलिगेशन मेथड मैं आपको थोड़ा सा हिंट बता देता हूं कि एलिगेशन मेथड कब यूज करना है। एलिगेशन मेथड आप तब यूज कर सकते हो जब आपको इंडिविजुअल इंडिविजुअल वैल्यू और उनका मिक्सचर की वैल्यू दी हो, तब आप एलिगेशन मेथड यूज कर सकते हैं। अब मैं आपको करके दिखाता हूं पहले, ठीक है। देखो उसने बोला क्या है कि एक बॉलर है जिसकी एवरेज है 24.85 रन पर विकेट, ठीक है, बट ये कितने मैचों की है हमें नहीं पता, ठीक है। मतलब उसने जैसे उसने बोला हुआ है कि एक बॉलर की एवरेज कितनी है 24.5 24.85, ठीक है, ये एवरेज है एक बॉलर की, ठीक है। तो अब अगला जो अगली लाइन है वो क्या लिखी है उसने, उसने लिखी है कि when he takes five wickets for 52 runs, फिर जब वो पांच विकेट्स लेता है 52 रन्स देके, तो मुझे एक बात बताओ, पांच विकेट्स वो ले रहा है 52 रन्स देके, तो एक विकेट, ठीक है, वो कितने रन देके लेगा, ठीक है, 10.4 है ना, इसका मतलब ये इसकी एवरेज होगी, है ना, ये इसकी एवरेज होगी। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि जब भी आपको एलिगेशन यूज करना है तो अगर आप इधर एवरेज यूज कर रहे हो तो आपको इधर भी एवरेज यूज करनी है, ठीक है। तो मुझे एक बात बताओ कितनी एवरेज होगी, 10.4 एवरेज होगी, ठीक है। देखो पहले जो उसने बोला था कि एवरेज है बॉलर की वो है 24.85, ठीक है। फिर उसने बोला कि उसने पांच विकेट्स पे 52 रन्स दिए, तो यहां से हमने एवरेज निकाल ली। और एवरेज कैसे निकालते हैं, एक विकेट देके कितना रन निकाला होगा, दिया होगा टेन पॉइंट फोर, तो इसका मतलब पांच विकेट निकालने के लिए उसकी जो एवरेज थी वो आई 10.4, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, ये जो 10.4 एवरेज आई है ये कितने विकेट लेने के बाद आई है, पांच विकेट लेने के बाद आई है, है ना। और ये 24.85 जो एवरेज है ये कितने विकेट लेने के बाद आई है हमें नहीं पता, तो मान लेते हैं एक्स विकेट, ठीक है।
ये यहाँ पे मैंने लिख दिया। दोबारा से एक बार रिपीट कर देता हूँ कि एक बॉलर है जिसकी एवरेज 24.85 रन है, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया। फिर उसने बोला कि पाँच विकेट दे के उसने पाँच विकेट लेने के लिए उसने 52 रन खर्च किए, तो मुझे बताओ एक विकेट लेने के लिए उसने कितने रन खर्च किए, 10.4। तो ये आ गई उसकी 10.4 एवरेज, ठीक है, पाँच विकेट्स के लिए, ये पाँच विकेट्स के लिए एवरेज है, ठीक है। पर जब ये चीज करता है कि पाँच विकेट लेता है और 52 रन देता है तो उसकी एवरेज डिक्रीज हो जाती है, मतलब थोड़ा सा इंप्रूवमेंट हो जाती है। तो पहले एवरेज थी 24.85, अब कितनी हो जाती है 24, और जो बीच वाली वैल्यू है उसको आपने बीच में लिखना है, ठीक है, इस तरीके से करना। फिर आपको क्या करना है, इनको सब्ट्रैक्ट करना है। और आपको एक बात याद रखनी कि जो मिड वाली वैल्यू हो ना, ये जो बीच वाली वैल्यू आती है, ये इन दोनों के बीच वाली वैल्यू होनी चाहिए, ठीक है। जैसे 10.4 और 24.85 के बीच में ही 24 आता है, तो इसका मतलब ये हमने सही किया है। फिर आपको क्या करना है, इनको सब्ट्रैक्ट करना है। जैसे 24.85 में से आप 24 माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 0.85 आएगा, ठीक है। और 24 में से 10.4 माइनस करेंगे तो कितना आएगा, जैसे ऐसे कर लो आप 24 में से 10.4 माइनस कर दो तो आएगा 6, ये आएगा 3, 13.6, ठीक है। अब मैं आपको एक बात बता दूं कि जो सब्ट्रैक्ट करके ये जो वैल्यूज आती है ना, ये होती है रेशो। ये किस चीज की रेशो होती है तो आपको वो क्वेश्चन देख के पढ़ना है, ठीक है। जैसे मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे उसने बॉलर की एवरेज लिखी हुई है 24.85 रन्स पर विकेट। तो जो पर के बाद वाली वैल्यू होती है ना, जैसे जो भी लिखा हुआ है पर के बाद, जैसे विकेट, तो ये विकेट की रेशो होगी, ठीक है। जो भी पर के बाद लिखा होगा वो ठीक है, उस, वो उसी की रेशो यहाँ पे होगी। जैसे अगर सपोज करो यहाँ पे 20 किलोमीटर पर आवर दिया होता कोई वैल्यू, है ना, कोई दूसरा क्वेश्चन होता जिसमें 20 किलोमीटर पर आवर, तो अगर हम उसमें एलिगेशन मेथड यूज कर रहे होते तो यहाँ पे जो रेशियो आती वो किसकी आती, और की, ठीक है, ओवर की बोलते हैं वैसे उसको, ठीक है। तो हमने क्या किया, इसको सब्ट्रैक्ट किया। अब इसको हम थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। और हमें ये पता चल गया कि ये जो वैल्यूज आई हैं ये रेशियो होती है विकेट्स की, ठीक है, विकेट्स की। अब ये और क्लियर करते हैं। जैसे अब देखो 13.6 पॉइंट में और 0.85, तो आपको पता है रेशियो ऐसे निकालते हैं, डिवाइड ही होता है। तो 136 अपॉन 10, 85 अपॉन 100, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, 136 अपॉन 10, 100 अपॉन 85, ठीक है। अब यहाँ पे देखो 0 0 हो गया कैंसिल, ठीक है। फाइव टू ज़ा, फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, क्लियर। सेवन वन ज़ा और सेवन एट ज़ा, ठीक है। तो ऊपर आया 16 और नीचे आया 1, तो मतलब इसको अगर मैं काटूं, ठीक है, इन वैल्यूज को अगर काटूं तो रेशियो बनती है सिक्सटीन is to one, ठीक है, सिक्सटीन is to one. तो मैंने अभी आपको क्या कहा कि ये जो रेशियो आती है ये किसकी होती है, विकेट्स की। जो भी यहां पे लिखा हो 24.85 रन्स पर विकेट, मतलब पर के बाद जो भी वैल्यू लिखी होती है ये उसी की रेशियो आती है, ठीक है। इसका मतलब ये विकेट्स की रेशियो आई है, ठीक है।
अब क्वेश्चन के इसके हिसाब से हमें लग रहा है कि इस वाले मैच में उसने एक ही विकेट ली, ठीक है, इस वाले मैच में जो इसने बाद में खेला, when he takes 5 wickets, ठीक है, फॉर 52 रन्स, 52 रन्स देखिए उसने 5 विकेट ली, तो रेशियो के हिसाब से तो लग रहा है कि इसने एक ही विकेट ली है, है ना, क्योंकि मैंने कहा ना ये विकेट की रेशियो है, बट हमें पता है उसने कितनी विकेट्स ली हैं, उसने तो 5 विकेट्स ली हैं, तो इसको हम 5 कैसे बना सकते हैं, 5 से मल्टीप्लाई करके, ठीक है। अगर हमने इसको 5 से मल्टीप्लाई किया तो इसको भी करना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है कि रेशियो में जब भी चेंज करना है इक्वल इक्वल चेंज करना है। तो इधर आ गया 5 और 16 5 होता है 80, ठीक है, तो इसका मतलब इधर इसने 80 विकेट्स ली थी, तो 80 विकेट्स में उसकी एवरेज थी इतनी, तो 5 विकेट्स में एवरेज थी इतनी, ये था उनका कंबाइंड एवरेज, ठीक है। अब उसने पूछा क्या था, how many wickets did he take before last match, तो लास्ट मैच से पहले उसने कितनी विकेट ली थी, देखो लास्ट मैच में तो उसने ली थी 5 विकेट, और लास्ट मैच से पहले जितने भी उसने मैचेस खेले हैं उसमें उसने लिए हैं 80 विकेट्स, तो इसका आंसर जो होना था वो 80 विकेट्स होना था। तो ये है एलिगेशन मेथड, ठीक है। जब आप इस तरह के 10 से 12 क्वेश्चन सॉल्व करोगे ऑटोमेटिकली आपको समझ में आना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बिल्कुल वैसा ही है, कह रहा है कि एक बॉलर है जिसकी एवरेज है 12.4 रन्स पर विकेट। तो मैं आपको एक बार बात दोबारा बता देता हूं कि बॉलर की एवरेज पर विकेट में कैलकुलेट की जाती है, ठीक है, और बॉलर की एवरेज जितनी कम हो उतना बॉलर के लिए अच्छा, ठीक है। जैसे पिछले क्वेश्चन में बॉलर की एवरेज थी 24.85 और इस क्वेश्चन में बॉलर की एवरेज है 12.4 रन्स, ठीक है, पर विकेट। तो मुझे बताओ कौन सा बॉलर अच्छा था, ये वाला कि वो वाला? ये वाला, ठीक है, इसकी बॉलिंग अच्छी है। तो फिर आगे बोल रहा है कि when he takes 1 wicket for 25 runs, फिर अगले कोई मैच होता होगा जिसमें वो 25 रन्स देके एक विकेट लेता है, इसका मतलब उसकी एवरेज कितनी होगी इस वाले मैच में, 25 रन्स पर विकेट, ठीक है। तो मतलब अब एवरेज इसके इस वाले मैच की वजह से अब एवरेज उसकी बढ़ेगी कि कम होगी? बढ़ेगी, ठीक है, बढ़ने का मतलब एवरेज और खराब होगी। फिर उसने बोला हुआ है कि इस एवरेज डिग्रेड्स बाय 0.6, मतलब उसकी एवरेज कम नहीं होती है, यहाँ पे डिग्रेड का मतलब कम नहीं होना है, खराब होना है। और जब आपको पता है कि बॉलर की एवरेज खराब कब होती है, जब बॉलर की एवरेज जो है वो बढ़ती है तब बॉलर की एवरेज खराब होती है। अब उसने पूछा है कि how many wickets did he take before last match, तो लास्ट मैच से पहले उसने कितनी विकेट्स ली, ठीक है। तो बिल्कुल कुछ नहीं करना है आपको, वैसे ही जैसे, जैसे पहले अप्रोच की थी हमने वैसे ही करना है। एक बॉलर है जिसकी एवरेज कितनी है 12.4 रन, तो आप लिख दो 12.4 रन पर विकेट, ये बॉलर की एवरेज है। और मैंने आपको बताया, ठीक है, तो जो भी यहाँ पे एवरेज लिखी दी हो आपको वो यहाँ पे लिख देनी है। फिर उसने अगले मैच में जितनी भी विकेट्स ली होंगी वहां से आप एवरेज निकालो। जैसे एक विकेट, एक विकेट पे उसने 25 रन्स दिए हैं, इसका मतलब उसकी एवरेज कितनी होगी 25 रन्स पर विकेट, तो उसकी एवरेज होगी 25 रन्स पर विकेट। अब उसने बोला है इस मैच के बाद होता क्या है कि उसकी जो एवरेज है वो कम हो जाती है पॉइंट सिक्स से। देखो कम हो जाने का मतलब, ठीक है, यहाँ पे कम हो जाने का मतलब वो वाला नहीं है कि 12.4 से हम कम कर देंगे पॉइंट सिक्स ना। डिग्रेड का मतलब यहाँ पे लिखा हुआ है कि खराब हो जाना, और आपको पता है कि एवरेज खराब बॉलर की कैसे होती है, जब उसकी एवरेज बढ़ जाती है तो 12.4 से हम क्या कर देंगे, 0.6 ऐड कर देंगे तो आएगा 13। ये बात आपको समझ आनी चाहिए, ठीक है, ये बात आपको समझ आनी चाहिए। यहाँ पे उसने बोला कि his average degrades by point six, इसका मतलब ये नहीं कि उसकी एवरेज पॉइंट सिक्स से कम हो गई, ठीक है, इसका मतलब उसकी पॉइंट सिक्स से बढ़ गई, क्योंकि आपको पता है कि एवरेज बॉलर की जितनी ज्यादा होगी उतनी खराब होगी, तो यहाँ पे वो मतलब है, ठीक है। बस आपको पता है ये भी एवरेज है, ये भी एवरेज है और ये भी एवरेज है। अच्छा मुझे बताओ ये कितने, कितने रन्स की एवरेज है ये, ठीक है, मतलब कितने विकेट्स की एवरेज है ये, तो ये है एक विकेट की, ठीक है, ये है एक विकेट की, ठीक है। और यहाँ पे तो मुझे पता ही नहीं है कि कितने विकेट्स लिए हैं, ठीक है, कितने विकेट्स की एवरेज है ये पर विकेट की, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, इनको सब्ट्रैक्ट करना है। 25 में से 13 गए तो आ गया 12, ठीक है, और 13 में से 12.4 गए तो आ गया 0.6। तो आपको पता है कि ये जो आता है सब्ट्रैक्ट करके ये रेशियो होती है, और ये रेशियो किसकी होती है, आपको मैंने कहा था पर के बाद जो भी चीज लिखी हो ये उसकी रेशियो होती है। यहाँ पे पर के बाद विकेट लिखा हुआ है तो विकेट की रेशियो होगी ये, ठीक है। अब आप मुझे बताओ ये 12 है और ये 0.6 है, इसकी रेशियो कितनी होगी, देखो 12 अपॉन सिक्स इंटू टेन, तो ये हो गया सिक्स वन जा सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो ये हो गया twenty one, twenty upon one. तो मतलब इसको अगर मैं काटू कुटू तो बनेगा ट्वेंटी इस टू वन, ठीक है, ट्वेंटी इस टू वन। अब मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे भी विकेट कितनी है, एक, और असली में भी एक ही थी, तो इसका मतलब एक की वैल्यू एक है तो बी की बीस की वैल्यू कितनी होगी, 20, ठीक है। तो इसका मतलब उसने लास्ट मैच से पहले how many wickets did he take before last match, तो लास्ट मैच तो ये था एक, है ना, इससे पहले कितनी विकेट्स ली थी, बीस, बीस विकेट्स ली थी इसने, ठीक है, तो 20 विकेट्स इसका आंसर होगा, ठीक है। बिल्कुल वैसा ही किया हमने, कुछ भी नहीं किया, ठीक है। सो इसी प्रोसेस करना है, और बस आपको ये बात याद रखनी है कि जब भी आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये जो रेशियो आती है ये किसकी आती है, जो पर के बाद यहाँ पे वैल्यू लिखी होती है, और यहाँ पे पर के बाद विकेट लिखा होता है, इसका मतलब ये विकेट की रेशियो आएगी। और आपको पता है कि ये रेशियो के हिसाब से यहाँ पे ये वाले मैच में कितनी विकेट्स ले रहा है, एक विकेट ले रहा है, बट असली में भी तो उसने एक ही ली थी। ये देखो he takes one wicket for 25 run, इसका मतलब एक की वैल्यू एक है तो 20 की वैल्यू कितनी होगी, 20। तो यहाँ से हमें पता चल गया कि लास्ट वाले मैच से पहले उसने कितनी विकेट्स ली थी, 20 विकेट्स ली थी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो बैट्समैन से रिलेटेड है। क्वेश्चन क्या है कि एक बैट्समैन है जिसकी एवरेज है 37 रन टिल 17 इनिंग्स, मतलब 17 इनिंग्स तक उसकी जो एवरेज है वो 37 रन है। अब वो कह रहा है कि how many runs should he score in next inning, next inning में वो कितना स्कोर करे कि उसकी एवरेज जो है वो 6 रन से बढ़ जाए, ठीक है। बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन है। मुझे एक बात बताओ, ठीक है, उसने बोला कि हम सत्रह इनिंग्स की उसकी जो एवरेज है, ठीक है, सत्रह इनिंग्स की जो उसकी एवरेज है वो है थर्टी सेवन रन, ठीक है। सत्रह इनिंग्स की मैंने आपको बताया था कि जो बैट्समैन की एवरेज होती है वो इनिंग्स के अकॉर्डिंग कैलकुलेट की जाती है, ठीक है, और जो बॉलर की होती है वो विकेट्स के अकॉर्डिंग। तो सत्रह इनिंग्स की उसकी एवरेज है थर्टी सेवन रन, तो क्या मैं ये मान के चल सकता हूँ कि हर एक इनिंग में उसने thirty seven, thirty seven run score किया होगा, ठीक है, ये मैं मान के चल रहा हूँ कि उसने हर एक इनिंग में थर्टी सेवन रन स्कोर किया होगा, ठीक है। फिर होता क्या कि नेक्स्ट इनिंग आती है, देखो इस तरह का क्वेश्चन हमने बिल्कुल भी पहले भी किया हुआ था कि कोई भी चीज आ रही है, ठीक है, तो एक नेक्स्ट इनिंग आती है, नेक्स्ट इनिंग में वो कितना स्कोर करे पूछ रहा है कि उसकी एवरेज सिक्स रन से बढ़ जाए, ठीक है। तो मुझे एक बात बताओ, नेक्स्ट इनिंग भी अगर मैं इंक्लूड कर दूं तो वो पूछ रहा है कि कितना स्कोर करे कि उसकी एवरेज जो है वो सिक्स रन से बढ़ जाए, तो मतलब थर्टी सेवन से कितनी बन जाए, फोर्टी थ्री रन, ठीक है। अब मैंने आपको ये जैसे पहले बताया कि अगर सेवनटीन इनिंग्स की एवरेज थर्टी सेवन रन है तो मैं मान सकता हूं कि हर एक इनिंग में उसने थर्टी सेवन रन स्कोर किया होगा। अब वो कह रहा है कि जब नेक्स्ट वाली इनिंग भी आ गई तो उसकी एवरेज जो होगी वो फोर्टी थ्री रन होगी, ठीक है। तो क्या मैं ये मान के चल सकता हूं कि अब हर एक इनिंग में फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री रन बनाया होगा उसने, ठीक है। इसका मतलब न्यू इनिंग में भी फोर्टी थ्री रन बनाए होंगे, ठीक है, न्यू इनिंग में भी फोर्टी थ्री रन बनाए होंगे। बट क्या सिर्फ फोर्टी थ्री रन बनाए होंगे? ना, ज्यादा बनाए हैं। क्यों, हमें कैसे पता चला कि ज्यादा के बनाए हैं? वो इसलिए पता चला क्योंकि एवरेज जो है वो सिक्स रन से बढ़ गई, ठीक है, एवरेज जो है वो सिक्स रन से बढ़ गई है, इसलिए हमें पता चल गया कि न्यू इनिंग्स में उसने ज्यादा स्कोर बनाया। अब हमें ये तो पता है कि फोर्टी थ्री से ज्यादा बनाया, बट कितना ज्यादा बनाया वो निकालना है। देखो सत्रह प्लेयर थे, सत्रह इनिंग्स थी, सत्रह इनिंग्स में छह छह इंक्रीज कर दिया है, हर एक इनिंग में जो एवरेज थी वो छह छह इंक्रीज कर दिया है। तो सेवनटीन को सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो और सेवनटीन को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा वन हंड्रेड टू, तो वन हंड्रेड टू इसमें ऐड कर दो, तो मतलब इसने नेक्स्ट इनिंग में वन फोर्टी फाइव रन बनाए, ठीक है। उसकी वजह से हुआ क्या कि जो एवरेज थी वो सिक्स रन से बढ़ गई, ठीक है। एक बार दोबारा रिपीट कर देता हूं, मैंने क्या बोला कि एक बैट्समैन था, ठीक है, उसकी सेवनटीन इनिंग्स में एवरेज थी थर्टी सेवन रन, तो मैं ये मान के चल सकता हूं कि हर एक इनिंग में उसने थर्टी सेवन स्कोर किया, ठीक है। फिर उसने क्या बोला कि नेक्स्ट इनिंग आई, नेक्स्ट इनिंग में वो कितना स्कोर करे कि उसकी जो एवरेज है वो फोर्टी थ्री रन हो गए, तो मैंने इंक्लूड कर ली नेक्स्ट इनिंग। नेक्स्ट इनिंग के आने की वजह से हुआ क्या कि एवरेज थर्टी सेवन से होके फोर्टी थ्री हो गई, तो अब मैं ये मान के चल सकता हूँ कि ये अठारह इनिंग्स की एवरेज फोर्टी थ्री है, है ना, एक सतारह ये वाली इनिंग्स और एक ये वाली इनिंग, तो अठारह इनिंग्स की जो एवरेज है अब फोर्टी थ्री बन गई है। तो क्या मैं ये अब मान के चल सकता हूँ कि हर एक इनिंग में फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री रन उसने बनाए होंगे, ठीक। अब तो अगर हर एक इनिंग में फोर्टी थ्री बनाए हैं तो इस न्यू वाली इनिंग में भी फोर्टी थ्री बनाए होंगे, ठीक है, फोर्टी थ्री बना दिए। बट इसने फोर्टी थ्री नहीं बनाए हैं सिर्फ, इसने फोर्टी थ्री से ज्यादा बनाया है। कैसे? क्योंकि उसने क्वेश्चन में दिया है कि उसके स्कोर से होता क्या है कि एवरेज सिक्स रन से बढ़ जाती है, इसका मतलब इसने ज्यादा स्कोर किया है। अब हमारा मोटिव ये है कि इसने कितना ज्यादा स्कोर किया है। अब आपको पता है अगर एवरेज हो गई 43, तो जो एक्स्ट्रा रन बनाए होंगे इसने वो क्या होगा, वो इक्वली इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो गए होंगे, है ना, वो इक्वली इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो गए होंगे 17 इनिंग्स में। तो मुझे बताओ 17 इनिंग्स है और 17 इनिंग्स में 6 6 का इंक्रीमेंट हुआ है, तो 17 को 6 से मल्टीप्लाई कर दो, इसका मतलब 102 रन का इंक्रीमेंट हुआ है। वो किसकी वजह से, इस इनिंग की वजह से। तो 102 ऐड कर दो तो जो 145 आएगा वो आएगा नेक्स्ट इनिंग का स्कोर जो इसने स्कोर किया। ये वाला जो क्वेश्चन है ये होमवर्क है, ठीक है, पढ़ के सुना देता हूँ एक बार कि एक बैट्समैन है जिसकी एवरेज है कुछ टिल 64 इनिंग्स, ठीक है, 64 इनिंग्स तक उसकी कुछ एवरेज है, एवरेज यहाँ पे बताई नहीं गई है। फिर नेक्स्ट बोल रहा है वो इन हिज सिक्सटी फिफ्थ इनिंग्स, अगली इनिंग्स में होता क्या है कि वो कोई रन बनाए बिना ही आउट हो जाता है, मतलब जीरो पे आउट हो जाता है। तो उसकी वजह से होता क्या है कि उसकी जो एवरेज है 65 इनिंग्स की वो डिक्रीज हो जाती है 2 रन से। तो उसकी बतानी है आपने कि न्यू एवरेज क्या होगी। ये क्वेश्चन है, ठीक है, ये होमवर्क है आपका। सो इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।